नमस्कार दोस्तों, अगर आप किसी एक फंड के अंदर एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आपके पास एक लाख रुपए है और आप चाहते हैं कि भाई सीधा आपको एक करोड़ रुपया मिले और आपको दोबारा उस फंड में इन्वेस्ट करने के बाद देखने की जरूरत नहीं पड़े, तो ऐसा ही फंड मैं आपके लिए आज लेकर हाजिर हो गया हूं। वो है हमारा HDFC mutual fund house की तरफ से। कौन सा फंड है आपको अभी पता चल जाएगा, उसका प्रॉपर पूरा रिव्यू लेके आया हूं। आपको कितने साल के लिए इन्वेस्ट करना है और आपका एक लाख रुपए करने के बाद ऐसी आपको कौन सी स्ट्रेटेजी लगानी पड़ेगी जिससे कि आपको बहुत जल्दी से जल्दी एक करोड़ रुपया मिल जाए, उसी के ऊपर बात करेंगे। फंड का नाम होने वाला है हमारा HDFC manufacturing fund, जो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का सबसे अच्छा फंड चल रहा है अभी के समय में। देखिए, मोतीलाल वालों का, महिंद्रा वालों का और आपका एसबीआई, क्वांट, जितने भी हमारे mutual fund हाउसेज हैं उनके पुराने भी कुछ कंपनीज ऐसी हैं जिनके पुराने मैन्युफैक्चरिंग फंड है और बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने अभी रिसेंट में लॉन्च किया है। देखिए, उनमें सबसे अच्छा प्रदर्शन जो है वो है भाई HDFC manufacturing fund का। ऐसा नहीं है कि उनका बेकार है, लेकिन यार देखो, जब भी आप किसी mutual fund की स्कीम के अंदर इन्वेस्ट करते हो ना, तो आप उससे पहले देखते हो उस फंड का जो एएमसी है वो कौन सा है। और एक अच्छी एएमसी के अंदर ही हर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है, किसी भी लल्लू पंजू एएमसी के अंदर कोई भी इन्वेस्ट करना नहीं चाहता। तो एचडीएफसी बैंक है, उसी की सिस्टर कंसर्न कंपनी है, तो भाई शक की तो कोई बात ही नहीं है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। फंड का नाम है HDFC manufacturing fund. Direct growth इसका प्लान है, ये डायरेक्ट ग्रोथ, ठीक है। इसी का रिव्यू है। करंट जो एनएवी चल रहा है वो है इसका ग्यारह रुपए पच्चीस पैसे। उससे पहले अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा और साथ में अपने इस भाई के चैनल को the active tarun को अपना प्यार देना मत भूलिएगा, ठीक है। तो भैया जो टोटल सीएजीआर निकल के आया इसका वो आया है साढ़े बारह परसेंट। कब लॉन्च हुआ था ये? मई 2024 में लॉन्च हुआ था और मई से अक्टूबर आप मान लीजिए बारह मई को हुआ था, पांच छह महीने तो हुए हैं इसको। और पांच छह महीने में इसने कितने रिटर्न निकाल के दे दिए? साढ़े बारह परसेंट के रिटर्न निकाल के दे दिए हैं। और सबसे बड़ी बात, मार्केट गिरी भी अच्छी खासी है, फिर भी ये पॉजिटिव है और तो भी साढ़े बारह परसेंट के रिटर्न है। इस फंड के अंदर जो पोटेंशियल है ना, अगर आप पूछेंगे कितने परसेंट के रिटर्न दे सकता है, तो आपको ये ट्वेंटी परसेंट प्लस के रिटर्न निकाल कर दे सकता है। लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूं, फाइव प्लस ईयर के लिए आप जब जाते हैं, पांच साल से ज्यादा के लिए जाते हैं, तो आपको ये बीस परसेंट से ज्यादा के रिटर्न निकाल कर दे सकता है। इक्कीस के भी दे सकता है, साढ़े बीस भी दे सकता है, लेकिन आपको बीस से कम के बहुत कम चांस है कि आपको ये निकाल कर दे, क्योंकि छह महीने में इतना अच्छा प्रदर्शन है तो जब आने वाला टाइम होगा तो कितना अच्छा प्रदर्शन रहेगा। और दूसरी बात, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो अपने आप में ही ना उभरता हुआ सेक्टर है और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है ना कभी भी डाउन नहीं होता। रीजन, भारत के अंदर सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था तो आपको पता ही है अमेरिका की है, लेकिन इंडिया की अर्थव्यवस्था भी तीसरे नंबर की, इस टाइम तीसरे या फोर्थ नंबर पर सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और सबसे बड़ी मार्केट है कंजप्शन के नाम पे। तो इंडिया के अंदर आप किसी भी तरीके की इंडस्ट्रीज देख लीजिए, चाहे आपके ऑटो सेक्टर है, एनर्जी सेक्टर है, और आपका आईटी सेक्टर है, और एफएसएसआई देख लीजिए आप, कोई दूसरी चीजें देख लीजिए, हर फील्ड के अंदर आपको कोई ना कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जरूर मिलेगी। क्योंकि सब तरीके की चीजों, जितनी भी कंपनीज है कोई ना कोई तो आपका जो भी प्रोडक्ट होता है, देखिए पेन है, इस पेन को भी किसी ना किसी कंपनी ने तो मैन्युफैक्चरिंग करा ही है। ये व्हाइट बोर्ड है आपके सामने, इस व्हाइट बोर्ड को भी तो किसी ना किसी ने मैन्युफैक्चरिंग करी है। तो मैन्युफैक्चरिंग का मतलब सिर्फ खाने की चीजें बनाना नहीं होता, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब है ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जो हम यूज करते हैं उसे कोई ना कोई कंपनी तो बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है, उसे ही हम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री कहते हैं। तो इसके अंदर तो भाई देखा जाए तो सारी कंपनीज आ जाती है, हर सेक्टर की कंपनीज आ जाती है। सामान बनना तो बंद होना नहीं है, आपकी टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, उनका भैया नई नई चीजें ईजाद होती रही है, इसलिए सेक्टर कहीं जाने वाला नहीं है, कहीं हिलने वाला नहीं है ये। तो इसलिए 20% से ज्यादा के रिटर्न्स इंडिया के अंदर मिलने के पूरे चांस है। वहीं अगर यूरोप के अंदर होता ना तो यूरोप में आपको इतना रिटर्न नहीं मिलता, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा डेवलप है। क्योंकि इंडिया यार अंडर डेवलपिंग है और बहुत जल्दी से स्पीड से बढ़ रही है, विश्व की सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है ये, तो इसलिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी तो भैया बढ़ेगा, इसलिए रिटर्न्स आपको ज्यादा मिलेंगे। बात करते हैं इसको 3 स्टार की रैंकिंग इसको इंडिपेंडेंट वेबसाइट्स ने दे दी है। और साथ में अगर बात करें इसका इंडेक्स कौन सा होने वाला है, तो वो है निफ्टी मैन्युफैक्चरिंग टीआरआई। अगर आप बात करें इसके पोर्टफोलियो की, तो मैं पोर्टफोलियो थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। इसके अंदर सारा का सारा पैसा जो है वो लगा हुआ है आपका निफ्टी के अंदर, और 2-3% पैसा आपका जो है वो बचा हुआ है जो कि कैश रुका हुआ है फंड मैनेजर ने, कि जिससे कि आप पैसा निकाले वो कैश दे पाए। सबसे बड़ी बात, इसके अंदर टोटल आपके 89 शेयर्स हैं, 89 स्टॉक्स है इसके अंदर, एक कम नब्बे, 89 स्टॉक्स है जिनके अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है। और कंपनीज के नाम आपको बताता हूं मैं। देखिए कंपनीज के नाम है Mahindra and Mahindra, Sun pharmaceutical, Maruti Suzuki, Tata Motors, Cipla, L and T, Reliance industry, JSW, ठीक है, Aurobindo pharma, Hindustan petro, Eicher Motors, Bosch, Hindalco, Divi's lab, NTPC, Gland pharma. तो आप ये देखो, मैंने आपको शायद 15 स्टॉक्स के आसपास बताए होंगे। तो जो टॉप 10 स्टॉक्स हैं ना, जितनी टॉप 10 कंपनीज के मैंने नाम लिए हैं, इनमें से जो 10 कंपनीज हैं उनके अंदर टोटल 36% पैसा इन्वेस्टेड है। मतलब अगर, अगर आप 100 रुपए इसमें लगाते हैं तो 36 रुपए आपके इन्हीं 10 कंपनी में जाएंगे। तो आप सोचिए 10 कंपनियां कितनी बड़ी हैं, कहीं हिलनी हिलानी तो है नहीं है, और रिटर्न्स भी बहुत अच्छे हैं। तो इस तरीके से देखा जाए तो अच्छा फंड है, अच्छे स्टॉक्स हैं, और अच्छा इसका जो फंड मैनेजर है वो भी बहुत अच्छे से इसको मैनेज कर रहा है, क्योंकि रिटर्न्स बहुत अच्छे निकल रहे हैं इसलिए। अब आगे चलते हैं, इसका जो एक्सपेंस रेशियो है वो है 0.41%।
आधा परसेंट से भी कम है। एक्सिड लोड है वो भी एक परसेंट है, और वो भी अगर आप पैसा सिर्फ एक महीने से पहले निकालते हैं तभी लगेगा, एक महीने के बाद आपके ऊपर जीरो परसेंट के चार्ज लगने वाले हैं, किसी भी तरीके के चार्जेस नहीं है। आगे तेरह हजार छह सौ इकतीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट आ चुका है, जो कि अपने आप में ये चीज बताता है कि भाई कितना ज्यादा इसके अंदर लोगों ने इन्वेस्ट किया है। आगे अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, आपको कितने पैसे की जरूरत है, आपके पास सिर्फ हजार रुपए पड़े हैं, आपको हजार रुपए की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ सौ रुपए से आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सौ रुपए से आप लमसम भी कर सकते हैं और सौ रुपए से आप एसआईपी भी चालू कर सकते हैं। आप कोई ऐसे, आप बिल्कुल बिगिनर है, आपको डर लगता है स्टॉक मार्केट में mutual fund से, तो आप सिर्फ सौ रुपए महीने से इन्वेस्ट कीजिए, सिर्फ चेक करने के लिए कि भाई आपको रिटर्न्स कैसे मिल रहे हैं। देखिए आप सौ रुपए इन्वेस्ट कीजिए या आप उसमें एक लाख रुपए इन्वेस्ट कीजिए, जितने रिटर्न्स आपको मिलेंगे ना उतने ही रिटर्न्स आपको सौ रुपए मिलेंगे, उतने रिटर्न्स आपको एक लाख पे मिलेंगे, उतने रिटर्न्स आपको एक करोड़ पे मिलेंगे। जितने परसेंट आपके पोर्टफोलियो में देखेगी उतना परसेंट मिलेगा। तो आप साल, आप पांच छह महीने ट्राई कीजिए, ऐसे सौ सौ रुपए अलग अलग स्कीम्स में इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको लगे आपका जो विश्वास है वो mutual fund स्टॉक मार्केट पे बढ़े तो भाई आप इन्वेस्ट कीजिए उसके अंदर। तो सौ रुपए से इन्वेस्टमेंट, एचडीएफसी की सबसे बड़ी खास बात यह है कि मात्र सौ रुपए से इन्वेस्टमेंट चालू कराई थी वो। तो ये इसका पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट है और ये पूरा का पूरा पोर्टफोलियो है जो अभी चल रहा है। सबसे पहली बात, इस फंड की भविष्य क्या है? भाई भविष्य बहुत अच्छा है, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लमसम करना चाहते हैं, मार्केट थोड़ी हाई है अभी, तो थोड़ी थोड़ी अमाउंट के अंदर इन्वेस्ट कीजिएगा। पहली बात, एसआईपी करने के लिए कोई रोक टोक नहीं है, जितने मर्जी की एसआईपी कीजिए, एसआईपी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तीसरी बात, किन लोगों को करना है? कोई भी इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। अगर आपको कोई, अगर आप एक सेक्टर फंड के लिए तरफ चल रहे हैं ना, तो hdfc manufacturing fund आपके लिए पहली पसंद हो सकता है अगर आप करना चाहते हैं तो। फोर्थ नंबर पे कितनी एज वालों को करना चाहिए? देखिए एज अगर आप मिनिमम पांच साल के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं तो आप इस फंड की, ये फंड आपके लिए बनाए, लेकिन मिनिमम पांच साल के लिए इन्वेस्ट कीजिएगा, पांच साल से कम के लिए ना इन्वेस्ट मत कीजिएगा। क्योंकि देखो यार, है तो सेक्टोरियल फंड ना, वैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के जो फंड्स होते हैं वो काफी स्टेबल रहते हैं, लेकिन फिर भी है तो सेक्टर ही, कभी थोड़ा मार्केट के अंदर कभी डाउन आता है, कुछ आता है ना, तो सेक्टर के ना स्टॉक्स गिरते हैं। वैसे तो इसके जितने भी स्टॉक्स हैं मैंने देखे हैं, वो कंपनियां है तो मैन्युफैक्चरिंग, लेकिन ना उस तरीके से भी मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। अब आप देखो ना, कोई फार्मा सेक्टर की है, कोई आपकी ऑयल सेक्टर की है, कोई एनर्जी सेक्टर है, कोई आईटी सेक्टर है, सारे सेक्टर्स इंक्लूड है इसके अंदर। क्योंकि कोई सर्विसेज दे रहा है, कोई आईटी सर्विसेज दे रहा है, कोई ऑयल बना रहा है, कोई आपका खाने की चीजें बना रहा है, कोई दवाई बना रहा है, तो हर सेक्टर की कंपनी है। तो कोई सेक्टर गिरा भी ना पार्टिकुलर, तो इसके ऊपर कोई फर्क पड़ेगा नहीं जल्दी। तो सेक्टर वाइज तो अच्छा है, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और दूसरी बात, आपको इसके अंदर एक करोड़ रुपया कैसे मिलेगा? एक करोड़ रुपया सिर्फ एक लाख रुपए लगा के। तो देखिए, अगर आप चाहते हैं भैया इसमें एक करोड़ रुपया बनाना, तो आप इसमें लम, लमसम कीजिए एक लाख रुपए, तो उसके बाद इसको लगा के भूल जाइए कम से कम पच्चीस साल। पच्चीस साल के अंदर आपका जो एक लाख रुपया सीधा एक करोड़ रुपया बन के मिलेगा मैच्योरिटी पे। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छा फंड है आपके लिए।
अगर इसने बीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दे दिया तो आपको एक करोड़ से प्लस रिटर्न देगा ये, और जो कि ये देगा। और यार ये बहुत अच्छा फंड है, आप देख लेना आने वाले टाइम में आपको जो मैं बात कर रहा हूं, आपको जब आप बढ़ते आपको पता चल जाएगा। दूसरी बात दोस्तों, अगर जो भी मेरा भाई है जो इस वीडियो में अभी तक जुड़ा हुआ है, अगर उसको अपना Portfolio Review कराना चाहता है या अपना पोर्टफोलियो हमसे बनवाना चाहता है, अपना नया पोर्टफोलियो बनवाना चाहता है, Portfolio Review कराना चाहता है, आपको नहीं है, आपको नई नॉलेज है, आप नई टेंशन लेना चाहते हैं, तो आप मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए में अपना नया पोर्टफोलियो बनवा सकते हैं या अपना पोर्टफोलियो हमसे Review भी करवा सकते हैं और अपना पोर्टफोलियो है एक करोड़ से लेकर दस करोड़ के अंदर ट्रांसफर करा सकते हैं। मैं आपको मॉडिफाई करके दे दूंगा आपका पोर्टफोलियो, आप जितनी भी अमाउंट चाहते हैं उसके हिसाब से, आपको कितना Lumpsum करना पड़ेगा, कितनी एसआईपी बढ़ानी है, कितनी घटानी है, सारी की सारी चीजें करके मैं आपको दे दूंगा। व्हाट्सअप नंबर लिखा हुआ है, Contact कर सकते हैं, जीमेल आईडी पे भी Contact कर सकते हैं। ठीक है, जय हिंद।